chandrayaan 3 भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन ने चंद्रमा के दक्षिण ध्रुव पर पहली सॉफ्ट लैंडिंग की ओर ऐतिहासिक उपलब्धि हासिल की है। रूस की मिशन असफल होने के कुछ दिनों बाद भारत ने chandrayaan 3 lander को सफलतापूर्वक मून के दक्षिणी ध्रुव पर उतारने में कामयाबी प्राप्त की। भारतीय अंतरिक्ष एजेंसी ने 14 जुलाई को रॉकेट का प्रक्षेपण किया, जो देश के मुख्य अंतरिक्ष पोर्ट से आंध्र प्रदेश के दक्षिणी राज्य से उड़ान भर रहा था। chandrayaan 3 के लैंडिंग के आखिरी 20 मिनट की घातक स्थिति से गुजरने के बाद chandrayaan 3 को सफलतापूर्वक चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर उतरने में सफलता मिली। इस लैंडिंग के साथ भारत ने महान गुट में शामिल होकर केवल संयुक्त राज्य अमेरिका, रूस और चीन के बाद चंद्रमा की सतह को छूने वाले चौथे राष्ट्र बन गया। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन के प्रमुख एस सोमनाथ ने बुधवार को देश की जनता को chandrayaan 3 mission की सफलता पर बधाई दी और कहा, भारत चंद्रमा पर है। प्रज्ञान रोवर ने तस्वीरें लेना शुरू कर दिया है। वह चौदह दिनों तक काम करेगा और पानी, खनिज जानकारी खोजेगा और यहाँ भूकंप, गर्मी और मिट्टी का अध्ययन करेगा। chandrayaan 3 की सफल लैंडिंग के बाद हर शहर से उत्सव की तस्वीरें आई हैं। हम आपको हर खबर दिखाएंगे। आपको भी हमारा साथ देना होगा। ऐसी और जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबाएं।